जोहार साथियों, अभी मैं सकलपुर तलाडीह गांव में मौजूद हूँ। दो साल पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जो अधूरा नाली होने के कारण यहाँ के 400 लोगों को आने जाने में दिक्कत होती थी, क्योंकि चापाकल का पानी और घर का पानी रोड में जमा होती थी। आइए देखते हैं कैसे बदलाव हुआ।
पहले समस्या थी कि कीचड़ पानी वाला कीचड़ पानी जो पार नहीं होता था, द्वार पे आता था, बहुत गंदा पानी और उसमें मच्छर भी होता था, कीड़ा भी, इससे हम लोग को बीमारी भी होता था।
पानी किधर से आता था?
पानी हम लोग का घर में, घर के बगल में एक चापाकल है, वहाँ से पानी आता था। उसमें पूरा गांव का आदमी सब इस्तेमाल कर रहा था उस पानी को, आते जाते थे तो वो पानी आता था हम लोग का द्वार में, इसलिए हम लोग का दिक्कत होता था। नाली पूरा करने के लिए हम लोग एक बैठक रखे, बैठक की और सबसे साइन भी करवाए और वार्ड और पंचायत समिति जो है उसने आवेदन लिखा, उसे जमा की। इसके बाद एक वीडियो भी बनाए थे जो कीचड़ था, हम लोग का समस्या हल।
इसमें अ, हमारे यहाँ का एक Kranti Murmu जी और वार्ड सदस्य शीतली टुडू जी के द्वारा फिर से हमको बोला गया कि नहीं, इस कार्य को करना है, बहुत आवश्यक भी है। तो इन्हीं लोग के सहयोग से और इसी इन्हीं के शिकायत पर इस काम को पूरा किया गया। तो इन लोग का भी बहुत अच्छा इसमें सहयोग रहा है और अभी नाली बन के तैयार हुआ है, कंप्लीट है।
इस बदलाव के लिए हमने 3 फरवरी 2021 को पंचायत सचिव को मैंने एक आवेदन दिया। आवेदन देने के बाद जून जुलाई 2021 में नाली निर्माण शुरू हुआ और उसी मंथ निर्माण का कार्य खत्म हुआ। अभी रोड में पानी जमा नहीं होती है। अभी यहाँ की सड़कें साफ और सुंदर है। इस कार्य के लिए पंचायत सचिव, मुखिया और वार्ड को तहे दिल से धन्यवाद देते हैं। मैं Kranti Murmu, जिला जामताड़ा, झारखंड से IndiaUnheard के लिए।